इंडिया में फिजियो थेरपिस्ट कैसे बनना है आओ समझते हैं सबसे पहले आपको 10-12 में लेनी है फिजिक्स केमिस्ट्री और बाइलोजी और आपको कम से कम 50% नमबर से पास होना है फिर आपको करनी है बैचलर्स इन फिजियो थेरपी बीपीटी जो की साड़े चार साल की है अगर आप किसी गवन्मेंट कॉलेज से बीपीटी कर रहे हैं तो आपका खर्चा आएगा पचास हजार से पांच लाग तक का बैचलर्स इन फिजियो थेरपी करने के लिए दो सबसे अच्छे कालेज जो हैं करिश्टन मेडिकल कालेज जो की वեलोर में हैं और जामिया हमदर्थ यूनिवरसिटी जो की डेली में है बैचुलर्स इन फिजियो थेरपी करने के बाद आप किसी भी हॉस्पिटल में एज जूनियर फिजियो थेरपिस्ट की जॉब पर अपलाई कर सकते हैं जहां पर आपकी स्टार्टिंग सैलरी होगी 20 से 25 हजार पर मन और किस प्रोफेशन के बारे में आपको इंफरमेशन चाहिए कमेंट में जरूर डालना और सब्सक्राइब भी कर लेना